हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू दा चनल तो मुकामा में बन रहे राजेंदर सेतू के समानंतर इस नए ब्रीज का काम काफी रफ्तार में किया जा रहा है जो कि यह डबल लेन का रेल विडिज होने वाला है पिलर संख्यां एक से लेके पिलर संख्यां 11 तक ट्रस रखने का काम को कंप्लिटली कर लिया गया है आज के इस वीडियो में दिखाने वाले हैं कि सिमरिया के तरफ जो है कितना काम हुआ है और सिमरिया के तरफ से भी देख सकते हैं यह जो है एसेंबल ट्रस को करते हुए आ रहे हैं और इधर जो है पीलर का काम काफी रफ्तार में चल रहा है और यह अपना राजन से तू जो की काफी एतिहासिक ब्रीज इसके साथ साथ सिमरिया मुकामा में बनाये जा रहा है सिक्सलें गंगा ब्रीज जो की रोड ब्रीज होने वाला इसका भी जल्द अपडिट आने वाला है तो आगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल एकन को दबाईएगा वीडियो चाले इधर से सिमरिया के तरफ से भी एसेंबल ट्रस को कड़ते हुए आगे की और बढ़ रहा है और इसका भी रिपेरिंग का काउंट किया जा रहा है तो काफी जो आने वाले समय में इसी प्रकार से यह जो डबल लेंकर रेली प्रीज बनाए जा रहा है जा रहा है जा सकती है सिगनल का इंतजार के लिए उदर रुकना पड़ता है और इधर इस तरफ रुकना पड़ता है तो इस तरफ रुकना पड़ता है और यह जो है Double-end का rail bridge बन जाने के बाद यह साइस समझ चाहें तो काफी जुआ पड़ा के बर पर बोऔर जै सकते हैं जो राजेंद सित्तू के उपर चाहें अपना जारा रही थे इस वजह से आप लोग को काफी आवाज आ रही होगी उसके लिए समझ आते हैं तो देख सकते से ही राजेन से तो को जस्ट नीचे थे इस वज़े से काफी जो है आप लोगों को आ रही होगी और यह अपना राजेन से तो जो की 1969 में बनाया रेल से रोड ब्रीज अभी तक टिका हुआ है और उत्तर भिहार को दक्षिन भिहार से जोड़ रहा है और यह राजेंदर एस्टेशन भी बन चुका है इसके साथ साथ जो है एप्रोच रोड का भी काउम किया जाड़ा है और आगे पूरा एप्रोच रोड का करता है दिनकर ग्राम से मड़िया वह भी एस्टेशन जो है बन कर तैयार हो चुका है जल्ट